फिल्म Brahmastra के रिलीज के बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने इस फिल्म को सिरे से ही नकार दिया है। लोगों का कहना है कि वीएफएक्स के नाम पर लेजर शो है और स्टोरी और स्क्रीन प्ले तो इस फिल्म में है ही नहीं। मेकर्स ने 10 साल आखिर इस फिल्म के साथ किया क्या? ये सवाल बहुत अहम है क्योंकि फिल्म को बनने में टाइम तो बहुत लगा, लेकिन उतनी मेहनत इस फिल्म में नजर नहीं आ रही है। और इस सवाल का जवाब दिया है kangana ranaut ने कि आखिर 10 साल में अयान मुखर्जी ने Brahmastra को बनाने के नाम पर क्या किया। kangana ranaut का कहना है कि इन 10-12 सालों में जिस अयान मुखर्जी ने यह कहा है कि उसने फिल्म को लेकर रिसर्च की है, उसने कुछ नहीं किया है, बस कंपनी फॉक्स स्टार के पैसों पर ऐश किया है और ऐसा ऐश किया है कि फॉक्स स्टार का धंधा ही इंडियन मार्केट से निपट गया। kangana ranaut ने एक पोस्ट में कहा है कि अयान मुखर्जी ने इस फिल्म को बनाने में 12 साल लिए। इन 12 सालों में अयान ने 14 डीओपीस बदले हैं अपनी फिल्म के लिए। 400 दिनों तक इस फिल्म की शूटिंग चली है और इस दौरान पिचासी एडीज को भी बदला गया है। 600 करोड़ रुपए अयान मुखर्जी ने अय्याशी में उड़ाए हैं। और अगर इससे भी अयान मुखर्जी का दिल नहीं भरा तो रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट किया। पहले उसने फिल्म का नाम जलालुद्दीन रूमी रखा था और उसके बाद लास्ट मिनट पर उसने शिवा नाम रख लिया क्योंकि बाहुबली की सक्सेस हुई। अगर ऐसे लोगों को भी जीनियस कहा जाता है तो फिर ये मैनिपुलेशन नहीं है तो और क्या है। अब इस पूरे मामले में karan johar से पूछताछ होनी चाहिए। वो दुनिया की सेक्स लाइफ के बारे में जानना चाहता है, जबकि उसको अपनी फिल्म, उसकी स्क्रिप्ट, इन सब चीजों के बारे में कुछ पता ही नहीं है। karan johar ने खुद ने एक इंटरव्यू में एडमिट किया है कि वो रिव्यूज खरीदता है, वो स्टार्स खरीदता है, फेक कलेक्शन नंबर्स देता है और टिकट्स की एडवांस बुकिंग भी फेक दिखाता है। और इस बार क्योंकि हिंदुइज्म की वेव है सभी तरफ, तो इस फिल्म से जुड़े सभी लोग पुजारी बन गए और मंदिर मंदिर जाकर माथा टेकने लगे। साउथ एक्टर्स के सामने, डायरेक्टर्स और राइटर्स के सामने इन लोगों ने भीख मांगी है अपनी फिल्मों को प्रमोट करने के लिए। kangana ranaut ने इसके आगे बहुत ही वैलिड पॉइंट कहा। kangana ranaut का कहना है कि इन लोगों से प्रमोशंस के लिए भीख मांगने की जगह अपनी फिल्म में इन्हीं लोगों को कास्ट क्यों नहीं किया, क्यों स्टार किड्स को अपनी फिल्मों में लिया। kangana ranaut ने कहा, इन लोगों की ऐसी ही हरकतों के कारण आज इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में एक भी इंटरनेशनल स्टूडियो नहीं बचा जिसे हम हमारी फिल्में पिच कर पाए। ये मूवी माफिया हर एक सिस्टम को टेक ओवर कर लेता है, उनका खून चूस लेता है, उन्हें बर्बाद कर लेता है और ऐसा बर्बाद करता है कि वो इंडिया में टिक ही नहीं पाते हैं, जैसे कि फॉक्स स्टार। अब आप ही बताइए कि हम फिल्में कैसे बनाएं जब फिल्म इंडस्ट्री में कोई स्टूडियो बचा ही नहीं, सिर्फ ट्रेडिशनल फिल्म मेकर्स और इंडिविजुअल प्रोड्यूसर्स ही इस इंडस्ट्री में बचे हैं।